Welcome to Shrivastav classes. तो भाई जैसे कि आप सबको पता है कि फ़र्स्ट सेमेस्टर के बीए प्रोग्राम के इंटरनल असेसमेंट चल रहे हैं। अब ऐसे में भाई स्टूडेंट्स के साथ बहुत सारी प्रॉब्लम हो रही है, बहुत सारे स्टूडेंट्स का जो है इंटरनल असेसमेंट छूट गया है। अब ऐसे में भाई क्या करना चाहिए, मैं आप लोगों को स्टेप बाय स्टेप बता दूँ। देखो भाई, जिन बच्चों के साथ वेबसाइट में एरर वगैरह शो हो रहा है तो भाई इस चीज़ का सॉल्यूशन यही है कि आप जो भी आप लोगों के साथ एरर शो हो रहा है वेबसाइट से या किसी भी चीज़ के रिगार्डिंग, तो आप उसका तुरंत screenshot लीजिए। screenshot लेने के बाद भाई आप लोगों को जैसे ही लॉगिन करोगे तो यहाँ पे ये मेल आईडी दिख रही है ना, इस पे आप मेल कर दीजिए उस एरर को, या वो जो आपने screenshot लिया होगा उसका, और वो screenshot जो है आप संभाल के ज़रूर रखिएगा। हो सकता है आप ज़्यादा से ज़्यादा अगर मेल करोगे या बहुत सारे बच्चे ज़्यादा अमाउंट में मेल करेंगे तो आप लोगों को दोबारा चांस जो है मिल जाएंगे। ऐसे में भाई बहुत सारे स्टूडेंट्स ऐसे भी हैं जो अवेयर नहीं थे कि भाई आप लोगों के बीए प्रोग्राम के फ़र्स्ट सेमेस्टर के इंटरनल असेसमेंट हो रहे हैं, इस चीज़ का उन्हें पता ही तक नहीं था, इस वजह से भी उनके छूट गए। तो भाई आप लोगों को भी मैं सजेस्ट करूँगा इस मेल आईडी पर मेल कीजिए ज़्यादा से ज़्यादा, ताकि एसओएल वालों को भाई पता चल सके कि अब बहुत सारे बच्चों के छूटे हैं, तो वो दोबारा जो है आप लोगों के कंडक्ट करा लेंगे इंटरनल असेसमेंट। अब यहाँ पे भाई थर्ड कैटेगरी के स्टूडेंट्स और हैं, और स्टूडेंट्स भाई वो बहुत से ये कंफ्यूज है कि हमारे आंसर सबमिट हुए भी हैं या नहीं भी हुए हैं। तो देखो भाई साफ सीधे से आप लोगों को समझाता हूँ। जैसे ही आप अपने आंसर देते हो तो आप क्या करते हो, क्वेश्चन आता है, मान लो ये आप लोगों का क्वेश्चन है, ठीक है, फिर इसके आप लोगों के चार ऑप्शन दे दिए जाते हैं। तो आपने चार में से मान लो थर्ड वाला सही था उस पर टिक कर दिया। फिर यहाँ पे एक ब्लू कलर का भाई आप लोगों का एक सबमिशन बटन आता है, सॉरी येलो कलर का सबमिशन बटन होता है वो, और उस पर जब तक आप टिक नहीं करोगे आपका आंसर जो है वो सबमिट नहीं होगा। तो सबसे पहले आपको येलो वाले पे जो है टिक करना होता है, फिर उसके बाद भाई ब्लू कलर में आप लोगों का छोटा सा नेक्स्ट का ऑप्शन आता है, उस पर टिक करना होता है, तब जाके जो है आपका आंसर सेव होता है। इसी टाइप से आप लोगों को सारे क्वेश्चन अटैम्प्ट करने होते हैं। और अगर भाई आप ये येलो वाले पे टिक करके सबमिट नहीं करते हो तो ये आप बहुत बड़ी मिस्टेक कर रहे हो, इसको ज़रूर करिएगा। अब जिन बच्चों ने ये चीज़ नहीं करी है तो हो सकता है भाई एसओएल वाले जो है इसे ऑटो सबमिट कर लें, यानी कि खुद पे खुद सबमिट हो चुका होगा ये। अब फाइनल सबमिट की बात करते हैं। बहुत से बच्चे क्या है अपना क्वेश्चन अटैम्प्ट कर रहे थे, लेकिन टाइम पूरा होने के बाद उनका पोर्टल जो है वो लॉग आउट हो गया ऑटोमेटिक। अब ऐसे में भाई उनका सबमिट हुआ होगा या नहीं हुआ होगा तो टेंशन मतलब क्लियर करता हूँ। भाई देखो क्या होता है, जब टाइम ओवर हो जाता है तो ऑटोमेटिक जो है सबमिट हो जाता है एसओएल की तरफ से। तो आपने जितने भी क्वेश्चन अटैम्प्ट करे होंगे वो आप लोगों के ऑटो सबमिट हो हो गए होंगे, उसके जो है आप लोगों को मार्क्स वगैरह ज़रूर मिलेंगे, तो टेंशन लेने की कोई भी ज़रूरत नहीं है। I hope आप लोगों की सारी क्वेरीज जो है फिनिश यहाँ पे हो गई होगी, क्लियर हो चुकी होगी। अब बहुत से बच्चे भाई ऐसे भी हैं जो पूछ रहे थे भाई कि हमारे पास बार कोड नहीं है, तो बार कोड नहीं है तो भाई हमें क्या करना चाहिए, हम अपना इंटरनल असेसमेंट वगैरह जो है कैसे दें। तो भाई एस की तरफ से एक और न्यू अपडेट आई थी कल। अपडेट ये थी कि भाई जिन बच्चों को अपना एस रोल नंबर पता है और उनके पास बार कोड नहीं है तो वो अपना Barcode पता कर सकते हैं अपने एस रोल नंबर के थ्रू। वो कैसे भाई, आप लोगों को एस की वेबसाइट पर आना है, स्क्रॉल डाउन करके नीचे आओगे तो यहाँ पे आप लोगों को एक लिंक मिल जाएगा। इस लिंक पे जैसे ही आप क्लिक करोगे तो अगला इंटरफेस आपके लोगों के सामने ये शो होगा। यहाँ पे आप लोगों को कुछ नहीं करना, सिंपली अपना रोल नंबर डालना है एस का, और जो एस में आप लोगों ने मोबाइल नंबर रजिस्टर्ड करवाया था वही मोबाइल नंबर आप लोगों को यहीं डालना है। ये सब करने के बाद भाई आप लोगों को ये जो कैप्चर लिखा हुआ आ रहा है इसका सोल्यूशन करके यहाँ डाल के और आप लोगों को Submit बटन पे क्लिक कर देना है। फिर भाई क्या होगा, आप लोगों का जो बार कोड है वो आपके इस नंबर पे सेंड कर दिया जाएगा। तो बस भाई यही सिंपल सा प्रोसेस था। आप लोगों का बार कोड जो है आपके रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पे आ जाएगा अगर वो एक्टिव होगा तो। तो I hope आप लोगों को वीडियो से कुछ हेल्प मिली होगी। कोई और डाउट है तो प्लीज़ नीचे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना, उसके ऊपर भी वीडियोस बनाने की कोशिश करूँगा। वीडियो को लाइक ज़रूर करना, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।